वहीं पूर्व मुख्यमंत्री Tirath Singh Rawat ने साफ किया है कि चारधाम यात्रा में आ रहे यात्रियों को हरिद्वार और ऋषिकेश में रोकने का कोई औचित्य नहीं है। Tirath Singh Rawat ने कहा है कि जो व्यक्ति अपने घर से यात्रा के लिए निकल पड़े हैं तो फिर उसे यात्रा में जाने के लिए नहीं रोका जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि इससे पहले भी चारधाम यात्रा में श्रद्धालु आया करते थे। पहले के समय में यह भाव हुआ करता था कि बद्रीनाथ केदारनाथ से वापस लौटाएंगे या नहीं, तब आज हम सोनप्रयाग और गौरीकुंड तक पहुंच चुके, तीर्थयात्री को वापस कैसे लौटा सकते हैं। उन्होंने सचिव और जिलाधिकारियों को भी यह सुझाव दिए हैं कि तीर्थयात्रियों को रोकने की बजाय आगे जाने दिया जाए। यात्रियों को हरिद्वार और ऋषिकेश में एक हफ्ते तक रोके जाने का कोई औचित्य नहीं बनता है। उनके द्वारा दिए गए सुझावों के बाद यात्रा आगे बढ़ाने बढ़ने लगी है।
ने सुझाव दिया था, सेक्रेटरियों को भी कहा मैंने सरकार कि इनको जाने दें, रोके मत। हरिद्वार ऋषिकेश में हफ्ता भर रोकने का कोई औचित्य नहीं बनता है। जो घर से निकल पड़ा यात्रा के लिए निकलने दो। पहले भी लोग आते थे, पहले तो ये होता था कि बद्रीनाथ केदारनाथ जाना यानी लौटेगा नहीं लौटेगा, ये भाव था। तो आज हम कैसे कहते हैं कि वो जब सोनप्रयाग और गौरीकुंड तक पहुंच गया तो सब साठ वर्ष इसको वापस लौटा था। अरे वो आया देश के किसी और कोने से, तो क्या हो, ये नहीं होना चाहिए, उसको जाने दो ना, उसकी भावना है। मैंने।
और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता अभय कैतुरा हमारे साथ फोन लाइन पे बने हुए हैं। अभय, जिस तरीके से पूर्व मुख्यमंत्री का ये बड़ा बयान माना जा रहा है, सामने आया है कि जो यात्रियों की संख्या में इजाफा देखने को मिल रहा है, ऐसे में पूर्व मुख्यमंत्री Tirath Rawat का ये बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है जिस तरीके से कि दरअसल यात्रियों को वापस नहीं भेजा जा सकता है, तो ये बड़ी बड़ा बयान माना जा रहा है।
जी बिल्कुल, इसे इस रूप में कह सकते हैं कि ठीक सरकार के विपरीत चलने का काम इस समय पूर्व मुख्यमंत्री Tirath Singh Rawat यहाँ पर कर रहे हैं। सरकार एक तरफ चारधाम यात्रा को सुव्यवस्थित करने के लिए अपनी व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने का काम यहाँ पर कर रही है। जिन यात्रियों का रजिस्ट्रेशन नहीं है उन यात्रियों को वापस भेजने का काम कर रही है और सीधे तौर पर अगले स्लॉट यानी जब तक वो रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते हैं, जब तक उनकी तिथि नहीं आती है, तब तक उन्हें यात्रा पर न आने की सलाह यहाँ पर सरकार के द्वारा दी जा रही है।